Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में STUDY करेंगे EMERGENCY DRUGS के बारे में। तो हम सीखने वाले कि जो अलग-अलग EMERGENCY DRUGS यूज़ होती है GENERAL PRACTICE के अंदर, EMERGENCY CONDITIONS के अंदर, तो वो सभी की डिटेल STUDY करेंगे ये वीडियो लेक्चर में और सीखेंगे उनके बेसिक यूज़ वगैरह के बारे में और करेंगे detail STUDY of that emergency medicines. तो जानते हैं ये वीडियो लेक्चर के अंदर डिटेल में। EXPERT LECTURE BY AMAR SIR, ASSISTANT PROFESSOR and FOUNDER of PHARMAROCKS. Thank you for be in 1 lakh family of PHARMAROCKS. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस करिए STUDY MATERIAL, test series, video lecture PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो डाउनलोड करें एंड्रॉयड एप्लीकेशन PHARMAROCKS के मोबाइल एप्लीकेशन को, और अगर आपके पास आईफोन है तो ऐप स्टोर पर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो अब समझिए कि EMERGENCY DRUGS एंड और मेडिसिन्स, तो ये ऐसे मेडिकेशन है कि जब कोई जानलेवा कंडीशन प्रोड्यूस होती है कि जिसको हम कहते हैं लाइफ थ्रेटनिंग मेडिकल इमरजेंसीज, तो ऐसे कंडीशन के अंदर ये मेडिकेशन वो जो कंडीशन होती है उसको ट्रीट करने के लिए, मतलब कि उसके ट्रीटमेंट में और साथों साथ वो कंडीशन को अच्छे से मैनेज करने के लिए यूज़ की जाती है। तो they use for treatment and management of life threatening medical emergencies. And emergency medicine is the medical speciality concern with the care of illness और injury require immediate medical attention. कि जब कोई पर्सन EMERGENCY CONDITION में होता है तो उस वक्त जो लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन होती है, कि जानलेवा कंडीशन होती है, तो उस वक्त जो आपको इमीडिएटली जो रिस्पॉन्स देकर उसकी अच्छे से जो ट्रीटमेंट करनी है उस वक्त, तो आपको जो मेडिसिन्स लगते हैं उसको कहा जाता है EMERGENCY DRUGS। जैसे कि किसी को कार्डियक अरेस्ट आता है, ब्रेन स्ट्रोक होता है, एनाफाइलैक्सिस शॉक होते हैं, ब्रीथिंग डिफ़िकल्टीज होती है, तो ऐसे बहुत सारे, अ, ऐसी कंडीशन से EMERGENCY CONDITION कि जिसके अंदर इमरजेंसी मेडिसिन्स को जो है वो यूज़ किया जाता है। तो जनरल प्रिंसिपल्स हो हम कंसिडर करें कि जो इमरजेंसी मेडिसिन्स को आपको यूज़ करनी है या फिर जो मेडिकल इमरजेंसीज होती है उसको हैंडल कैसे किया जाता है, तो उसके ये प्रिंसिपल आप समझो कि 5 पॉइंट है। तो पहला है कि danger, the accident scene is no longer dangerous, कि कितनी डेंजरस कंडीशन है। नो लॉन्गर डेंजरस मतलब कि ज़्यादा डेंजर कंडीशन नहीं है या फिर नॉर्मल डेंजरस कंडीशन है, तो उसके अकॉर्डिंग टू आप जो है वो आगे ट्रीटमेंट करते हैं। रिस्पॉन्स मतलब कि जो भी पर्सन है वो कॉन्शियस है या नहीं, अच्छे से ब्रीथिंग कर रहा है कि नहीं, वो आपको चेक करना होता है कि he and she conscious and can breathe.
तीसरी कंडीशन है कि airway, to make sure person's airway is open and it is easy to breathe, मतलब कि पर्सन का जो एयरवे है वो ओपन है, मतलब कि वो आसानी से जो है वो ब्रीथिंग कर रहा है, कि इजी टू ब्रीथ, आसानी से पर्सन जो है वो ब्रीथिंग कर रहा है। बट नेक्स्ट है कि check that person can breathe if he or she not breathing using mouth to mouth method, कि अगर आप समझो कि ब्रीथिंग कर रहा है या नहीं वो चेक करना है कि माउथ टू माउथ मेथड से ब्रीथिंग हो रही है नहीं हो रही, तो आगे जो ऑक्सीजन मास्क वगैरह लगा के आपको प्रॉपर उसको सपोर्टिव केयर देने की ज़रूरत रहती है। एंड आखिरी चीज़ है कि सर्कुलेशन को अच्छे से चेक करना, कि make sure the person's blood is circulating by looking for colour, coughing and eye movement, मतलब कि ब्लड सर्कुलेशन अच्छे से हो रहा है कि नहीं, कि ब्लड सर्कुलेशन किस तरह से हो रहा है, उसके अंदर कफिंग रिफ्लेक्सेस देखने को मिल रहा है, आई बॉल की मूवमेंट वगैरह देखने को मिल रही है नहीं, वो जो है वो अच्छे से चेक करना होता है। तो ये पांच जो मेन पॉइंट है कि danger, response, airway, breathing and circulation वगैरह को अच्छे से चेक करना होता है। तो अब बात करते हैं कि लाइफ थ्रेटनिंग मेडिकल इमरजेंसीज कौन से है, जैसे कि कार्डियक अरेस्ट की कंडीशन है, एनाफाइलैक्सिस है, अस्थमा एंड ब्रोंकोप्लाज्म स्पाज्म की जो कंडीशन है, क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसीज कि जिसको हम कहते हैं सीओपीडी। तो इसमें भी काफ़ी EMERGENCY कंडीशंस प्रोड्यूस होती है कि जो काफ़ी जानलेवा होती है, लाइफ थ्रेटनिंग्स होते हैं। पांचवा हम देखें तो कोरोनरी सिंड्रोम्स होते हैं, कोरोनरी हार्ट डिसीज वगैरह होते हैं। सीवियर अपर एयरवे ऑब्स्ट्रक्शंस की जो आपका रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट का जो अपर पोर्शन है वहाँ पे सीवियर ऑब्स्ट्रक्शन हुआ है, तो उसके कारण के कई बार ब्रीथिंग नहीं कर पाता पर्सन और आगे जाके लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशंस होती है। एक्यूट पल्मोनरी एडिमा हो जाता है, अरिथमियास मतलब कि इरेगुलर हार्ट बीट, फिर पोस्टपार्टम हेमरेज या फिर इनकम्प्लीट एबॉर्शन, वो भी एक लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन बनती है मेडिकल इमरजेंसी के अंदर। हाइपोग्लाइसेमिया मतलब कि शुगर जो है वो काफ़ी लो हो जाना, ये आपने देखा होगा कि ये बहुत बड़ी एक मेडिकल इमरजेंसी बन जाती है कि जब शुगर काफ़ी डाउन हो जाता है किसी भी पर्सन का, कि जिसको हम मेडिकल टर्म्स में हाइपोग्लाइसेमिया कहते हैं। कन्वल्सिव स्टेट्स मतलब कि जो कन्वल्जन्स होते हैं, रेस्पिरेटरी डिप्रेशन होना एंड पॉइजन एंड टॉक्सिसिटीज के अचानक से जो पॉइजनिंग्स हो जाते हैं, टॉक्सिसिटी हो जाती है बॉडी के अंदर, तो उस दौरान भी मेडिकल इमरजेंसी जो है वो डेवलप होती है। तो ये ऐसे मेडिकल इमरजेंसीज है कि वो लाइफ थ्रेटनिंग कह सकते हैं कि इसके कारण जो है वो पर्सन की जान जा सकती है। तो ये थर्टीन जो है वो मोस्ट प्रेफरली मेडिकल इमरजेंसीज कही जाती है कि जो लाइफ थ्रेटनिंग है। उसके अलावा जो हम दूसरे देख सकते हैं कि जो non life threatening medical emergencies, मतलब कि इससे पेशेंट की जान जाने की शक्यता बहुत ही कम है, जैसे कि नोजिया, वॉमिटिंग होना, severe acute pain, migraine, ureteric colic, biliary colic, painful wounds होते हैं, साइकियाट्रिक इमरजेंसी, और उसके अंदर जो पैनिक अटैक्स होते हैं, कॉन्टामिनेटेड वाउंड से आपके डायरिया हो जाता है, सीवियर हेडेक है, नजल कंजेशन, डिहाइड्रेशन, तो ये सब कंडीशंस को non life threatening medical emergencies कहा जाता है। तो अब जानते हैं कि कौन से ऐसे मेडिकेशंस है कि जो आपको ज़रूर से अवेलेबल करवाने चाहिए इमरजेंसी की कंडीशंस के अंदर, कि आपके ड्रग स्टोर्स के अंदर ये मेडिकेशंस प्रॉपर EMERGENCY DRUGS तौर पे होनी चाहिए, एज वेल एज जो आपकी किट होती है उसमें भी ये मेडिकेशंस प्रॉपर क्वांटिटी के अंदर अवेलेबल होनी चाहिए। तो जानते हैं ये मेडिकेशंस के नाम सबसे पहले। तो सबसे पहले है टॉप पर, that is oxygen, कि ऑक्सीजन की जो ज़रूरत है वो सबसे ज़्यादा रहती है EMERGENCY CONDITIONS के अंदर, कि पेशेंट को समझे कि ब्रीथिंग प्रॉब्लम है, वो ब्रीथिंग नहीं कर रहा है, ऑक्सीजन की डिमांड है उसकी बॉडी को, तो उस वक्त प्रॉपर ऑक्सीजन जो है वो प्रोवाइड करना ज़रूरी है, because जो हमारे अलग-अलग बॉडी के जो फंक्शंस है, जो सेल होते हैं, उनको ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है, और ऑक्सीजन की डेफिशिएंसी के, के होने के कारण बहुत सारे अगर आगे कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। तो सबसे पहले जो EMERGENCY DRUGS के अंदर प्रायोरिटी पे जो हम कहें तो that is a oxygen. उसके बाद जो है वो है एड्रीनालिन की, ये वाला जो आप देख सकते हैं एड्रीनालिन की, जिसको हम एपिनेफ्रिन भी कहते हैं, तो वो भी EMERGENCY DRUGS के अंदर ही इंक्लूड होगा। उसके बाद एट्रोपिन आता है कि एट्रोपिन सल्फेट का जो इंजेक्शन है वो भी बहुत सारे अलग-अलग मेडिकल इमरजेंसीज के अंदर लाइफ सेविंग ड्रग बनता है। फिर A D T point five M L vial की जो एक टाइप का वैक्सीनेशन है, बेंजो बेंस्ट्रोपिन करके जो आता है कि जैसे एट्रोपिन है उसी तरह से बेंस्ट्रोपिन भी यूज़ किया जाता है, बेंजाइल पेनिसिलिन है, डेक्सामिथासोन, उसके बाद डाइजेपाम है, ग्लूकोज कि आप देखो कि जब किसी को हाइपोग्लाइसेमिया हो गया है, शुगर काफ़ी डाउन हो गई है, तो उस वक्त ग्लूकोज भी उनको जो है वो दिया जाता है कि जब ग्लूकोज की ज़रूरत होती है बॉडी को। फ्रूसेमाइड है, ग्लूकागोन है, जी टी एन स्प्रे की जिसको हम कहते हैं ग्लिसरीन ट्राइनाइट्रेट, कि इसके स्प्रे भी यूज़ किया जाता है कि जो एंजाइना के पेशेंट होते हैं, चेस्ट पेन के पेशेंट, मेडिकल इमरजेंसीज होती है एंजाइना रिलेटेड।
तो उस वक्त समझो कि पर्सन सबलिंगुअल टैबलेट लेने ले नहीं सकता, तो डायरेक्टली जो इसका जो स्प्रे अवेलेबल होता है वो भी आप उसको दे सकते हैं। फिर बात आती है हेलोपेरिडोल की, हाइड्रोकॉर्टिसोन है, लिग्नोकेन है, मेटोक्लोप्रामाइड, ये मेडिकेशंस जो है वो मस्ट अवेलेबल EMERGENCY DRUGS के कैटेगरी में इंक्लूड करते हैं। और भी आगे है वो हम जानते हैं कि उसके बाद ज़रूरत पड़ती है मैनिटॉल की, इप्राट्रोपियम ब्रोमाइड है, डाईहाइड्रो अर्गोटामाइन, कैटोरोलैक, मिडाजोलाम है, ओलेंजेपाइन, सुमाट्रिप्टान, सिंटोमेट्रिन, मॉर्फिन की ज़रूरत पड़ेगी, नालोक्सोन है, ब्लोकोर प्रोक्लोरपेराजिन है, salbutamol, tramadol, verapamil, aspirin and ceftriaxone. तो यहाँ पे जो हमने जो 32 मेडिकेशंस जो लिस्टेड किए हैं उसको हम कहेंगे कि मस्ट अवेलेबल EMERGENCY DRUGS, कि ये मेडिकेशंस ज़रूर से अवेलेबल होने चाहिए। कि जो मिडाजोलाम है उसका प्रॉपर इंजेक्शन अवेलेबल होना चाहिए, इप्राट्रोपियम ब्रोमाइड जो है उसका इनहेलर एज वेल एज जो सालब्यूटामॉल है, प्रोक्लोरपेराजिन। तो इसमें से बहुत सारे मेडिकेशंस के हमने ऑलरेडी आपके लिए इंडिविजुअल लेक्चर्स बनाए हुए कि जो आपने चैनल पे ज़रूर से देखे होंगे, और अपकमिंग लेक्चर्स में ये सभी मेडिकेशंस को हम कवर करेंगे कि जो इमरजेंसी मेडिसिन्स के लिस्ट में आते हैं कि जो ज़रूर से अवेलेबल होनी चाहिए एज अ EMERGENCY DRUGS. तो अब बात आती है कि जब मेडिकल इमरजेंसीज होती है तो उसको मैनेज कैसे किया जाता है। तो सबसे पहले जो ज़रूरी है that is a supportive care, कि जब भी कोई पेशेंट इस तरह से EMERGENCY CONDITION के अंदर हॉस्पिटल के अंदर एडमिट होता है तो सबसे इम्पोर्टेंट है first that is a supportive care. उसके बाद ज़रूरत पड़ने पर ऑक्सीजन थेरेपी, सूटेबल मेडिकेशंस को यूज़ करना, एंटीडोट्स अगर कोई टाइप का पॉइजनिंग है कि अगर पॉइजनिंग के कारण कोई इमरजेंसी हुई है तो प्रॉपर एंटीडोट्स उसको देने चाहिए, और पॉइजनिंग समझो कि पता नहीं है तो उस वक्त यूनिवर्सल एंटीडोट का भी आपके पास ऑप्शन रहता है। फिर वाइटल साइंस जो होते हैं उसका प्रॉपर मॉनिटरिंग करते रहना एंड ज़रूरत पड़ने पर सर्जरी। तो ये छः मेन पॉइंट ऐसे हम कह सकते हैं कि जो इस तरह से EMERGENCY CONDITIONS जो है वो मैनेज होती है। सो, सबसे पहले आप समझिए सपोर्टिव केयर। तो सपोर्टिव केयर का मतलब क्या है कि जो सिम्टम्स होते हैं डिसीज़ के, कि जो भी कोई EMERGENCY CONDITION है उसके सिम्टम्स को प्रॉपर स्टेबल करने की बात है कि the goal of supportive care is to prevent और treat as early as possible the symptoms of disease, side effect caused by treatment of a disease and physiology, uh, psychological, social and spiritual problem related to the disease और इट्स ट्रीटमेंट। कि जब भी पेशेंट ऐसी कंडीशन में आता है इमरजेंसी तो सबसे पहले सपोर्टिव केयर जो है वो काफ़ी ज़रूरी है। मतलब कि जो पेशेंट है वो पहले तो जो समझो कि डरा हुआ होता है, काफ़ी टेंस है पेशेंट या फिर अनकॉन्शियस पेशेंट भी ऐसे होते हैं कि कि जो काफ़ी लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशंस में होते हैं, तो उस वक्त ज़रूरी है कि उनको उस टाइप से प्रॉपर केयर मिले कि जिसके कारण उनकी जो मेडिकल कंडीशन है, EMERGENCY CONDITION, उसके सिम्टम्स धीरे धीरे काफ़ी कम हो जाए और उसका समझो कि आप ये मॉनिटरिंग करते हैं तो वाइटल साइंस फिर से नॉर्मल आ जाए और पेशेंट जो है वो स्पेशली हम कह सकें कि पेशेंट इज़ ए स्टेबल। कि जो स्टेबिलिटी की जो हम बात करते हैं कि पेशेंट अच्छे से स्टेबल हो गया एक बार, उसके बाद जो है वो रेगुलर जो मेडिकेशंस की ट्रीटमेंट चलती है उससे आगे जाके अच्छे से क्योर हो जाता है। तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट है कि स्टेबल करना पेशेंट को। तो स्टेबल करने के लिए ज़रूरी है ये supportive care. So also call a comfort care भी कहा जाता है उसको, पैलिएटिव केयर भी कहा जाता है एंड सिम्टम मैनेजमेंट भी कहा जाता है कि जो भी पहले सिम्टम्स है उसको पहले आप कंट्रोल कर लो कि बीपी हाई है तो बीपी को नॉर्मल करवा दो, हार्ट रेट ज़्यादा है तो उसको कंट्रोल में ला दो। तो जो वाइटल साइंस होते हैं कि समझे कि ब्लड प्रेशर है, हार्ट रेट है, रेस्पिरेशन रेट है, ऑक्सीजन लेवल है, तो ये जो साइंस होते हैं उनको सबसे पहले ज़रूरी होता है स्टेबल करना कि ये स्टेबल हो जाएंगे तो धीरे धीरे मेडिकेशंस भी अच्छे से अफेयर असर करेगी पर्सन को। कि जो हमने EMERGENCY DRUGS के बात की तो वो आप यूटिलाइज कराएंगे, बट ज़रूरी है कि पेशेंट अच्छे से स्टेबल हो। तो इस तरह से जो ऑक्सीजन मास्क वगैरह जो लगा दिया जाता है, प्रॉपर ये जो मॉनिटरिंग किया जाता है उसके वाइटल साइंस का, तो ये इंक्लूड होगा सपोर्टिव केयर के अंदर। फिर बात आती है ऑक्सीजन थेरापी की कि इमरजेंसी ट्रीटमेंट के अंदर, EMERGENCY DRUGS के अंदर ऑक्सीजन जो है वो सबसे ऊपर टॉप पे प्रायोरिटी के अंदर है। तो oxygen therapy is a treatment that deliver oxygen gas for patient to breathe, कि जो हमारी लाइफ के लिए जो ऑक्सीजन की जो नीड है, कि जो हमारे बॉडी के सेल है उनको अपने जो अलग-अलग प्रोसेसेस करने के लिए ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ती है। तो बिना ऑक्सीजन उनका काम जो है वो काफ़ी जो है वो रिड्यूस हो जाता है, प्रॉपर फंक्शन नहीं कर पाते, जिसके कारण अलग-अलग कॉम्प्लिकेशंस होना स्टार्ट होते हैं। तो जो ऑक्सीजन डिमांड को जो पूरी करनी है सभी सेल की, तो ज़रूरी है प्रॉपर अमाउंट में जो ऑक्सीजन जो है वो पर्सन को डिलीवर करवाना। तो ये डिलीवर किया जाता है बाय the oxygen therapy. उसके अंदर जो हम आप देख सकते हैं कि जो ट्यूब होती है कि जिसको ऑक्सीजन लेकर आती है, फिर ये पूरा मास्क जो है वो लगाया जाता है चेहरे के ऊपर, एंड जो फेस मास्क जिसको कहा जाता है, और उसके थ्रू जो ऑक्सीजन है वो आपके लंग्स के अंदर अच्छे से पहुंचता है। तो patient can receive oxygen therapy from tubes, कि ये जो ट्यूब्स ऑक्सीजन लेकर आती है, रेस्टिंग इन ए नोज, और फेस मास्क और a tube place in a trachea और wind pipe further deliver that oxygen to the lungs. के आगे जब ये ऑक्सीजन आपके नज़ल कैविटी के थ्रू आगे अंदर आपके ट्रैकिया है, फिर विंड पाइप के अगर के अंदर एंटर हो जाएगा तो आसानी से वो लंग्स की तरफ पहुंच जाता है। And this treatment increase the amount of oxygen in lungs receive and deliver to the blood and circulate within the body. कि अब लंग्स के पास आ जाएगा ऑक्सीजन तो जो सर्कुलेटरी सिस्टम जो होती है उसके थ्रू ये पूरा ऑक्सीजन हमारे बॉडी के अंदर अच्छे से जो है वो डिस्ट्रीब्यूट होगा। कि जो ब्लड के अंदर एक बार ऑक्सीजन चला जाता है, कि जो लंग्स के अंदर ब्लड के अंदर जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है वो प्रॉपर अच्छे से पूरे बॉडी में सर्कुलेट करेगा और डिलीवर करवाएगा ऑक्सीजन की, जिससे पेशेंट को जो है वो अच्छे से ऑक्सीजन मिलता रहे। फिर बात आती है सूटेबल मेडिकेशंस की। जो हमने अर्लियर जो पूरे 32 मेडिकेशंस का जो पूरा लिस्ट देखा, तो उसके अकॉर्डिंग टू ये जो मेडिकेशन है वो पेशेंट को दिए जाते हैं टू स्टेबलाइज इट्स कंडीशन। तो उसके अंदर ध्यान क्या रखना है सबसे पहले तो medication given as a proper dose. सबसे इम्पोर्टेंट ज़रूरी है कि वो मेडिसिन्स के प्रॉपर डोज। फिर proper suitable doses form and route, कि डोज के बाद आता है कि रूट के इंट्रावेनसली आप दे रहे हैं, इंट्रामस्कुलर दे रहे हैं, टैबलेट फॉर्म से दे रहे हैं, नज़ल रूट से दे रहे हैं, जो भी आपका अलग अलग रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन है उसको आप सिलेक्ट करो उस वक्त। Inhalation must be given by inhalation route of drug administration. कि कोई इनहेलेशन से देना है तो इनहेलेशन से दो, इंजेक्शन है तो उसमें भी आप देख लो कि इंट्रावेनस देना है, इंट्रामस्कुलर या फिर सबक्यूटेनियस रूट। तो सूटेबल मेडिकेशन जो राइट टाइम पे राइट पेशेंट को राइट डोज में राइट रूट से अच्छे से देना जरूरी कि जो हम प्रॉपर राइट्स की जो बात करते हैं उसके अकॉर्डिंग टू ये सूटेबल मेडिकेशंस जो है वो डिलीवर होनी चाहिए। फिर बात आती है एंटीडॉट्स की कि जब अलग अलग पॉइजनिंग होते हैं तो उस वक्त प्रॉपर क्वांटिटी के अंदर जो एंटीडॉट्स अवेलेबल होने चाहिए इमरजेंसी के अंदर। तो जो हमने 32 मेडिकेशंस की बात की थी उसमें हमने एंटीडॉट्स का जिक्र नहीं किया था, बट यहाँ पे हम ज़रूर से बात करेंगे कि एंटीडॉट्स तो होते ही है ऑलरेडी, तो उसमें हमने वहाँ पे इंक्लूड नहीं किए थे, बट जो एंटीडॉट्स होते हैं जो प्रॉपर लाइक एसिटामिनोफेन का टॉक्सिसिटी है, पॉइजनिंग है, तो उसके लिए एसिटाइल सिस्टीन रखा जाता है एज एंटीडॉट। क्यूरारे का टॉक्सिसिटी है तो उसके अंदर टेंसिलोन रखा जाता है। फिर कुमाडिन का टॉक्सिसिटी तो विटामिन के। उसी तरह से किसी को साइनाइड टॉक्सिसिटी है उसके कारण कोई पॉइजनिंग हुआ है तो एमाइल नाइट्राइट या फिर सोडियम नाइट्राइट्स जैसे एंटीडोट्स उसको इमरजेंसी में दिए जाता है।
उसी तरह से जो बेंजोडाइजेपिन्स है तो उसके लिए फ्लूमाजेनिल, आयन के लिए डेसफेराल है, लेड पॉइजनिंग के अंदर E D T and B A L use होता है, इथिलीन पॉइजनिंग में एंटीजोल, मैग्नीशियम सल्फेट जो है वो क्या की टॉक्सिसिटी के अंदर कैल्शियम ग्लूकोनेट को आप यूज़ करते हैं। तो ये जो एंटीडॉट्स है वो प्रॉपर क्वांटिटी में होने चाहिए कि ये 50 जितने एंटीडॉट्स का पूरा एक वीडियो अवेलेबल है PHARMAROCKS के चैनल पर, जो आप ज़रूर से देखना कि जो 50 एंटीडॉट्स है मोस्ट पॉपुलर, कि वो भी अच्छे से प्रॉपर स्टॉक में होने चाहिए कि जिसके कारण ऐसे जो इमरजेंसी जब कोई पॉइजनिंग के रिलेटेड होती है, कोई टॉक्सिसिटी के रिलेटेड होती है, तो उसको आप अच्छे से हैंडल कर सके by giving the proper suitable antidote. फिर बात आती है वाइटल साइन मॉनिटरिंग की। तो जो वाइटल साइंस होते हैं पेशेंट के, कि उसका जो आप यहाँ पे पल्स देख रहे हैं कि पल्स कितने हैं, हार्ट रेट उसके कितने हैं, वो अच्छे से चेक करना ज़रूरी है। उसके बाद एस पी ओ टू का लेवल, बॉडी टेम्परेचर आप यहाँ पे आप देख सकते हो। उसके बाद रेस्पिरेशन रेट दिखाया है। तो इस तरह से प्रॉपर जो उसके वाइटल साइंस है कि ब्लड प्रेशर का जो वैल्यू है उसका, तो वो प्रॉपर अच्छे से मेज़र करना ज़रूरी है। तो vital sign monitoring give the medical personnel an indication about the patient's condition. ये क्या है, एक टाइप के इंडिकेटर्स है कि जैसे आप कोई व्हीकल ड्राइव करते तो भी उसके अंदर इंडिकेटर्स होते हैं कि उसकी स्पीड का इंडिकेटर होता है, फ्लूएल कितना है। तो उसी तरह से जब कोई पेशेंट एडमिट होता है तो उस वक्त जो उसके वाइटल साइंस कैसे है, तो vital sign monitoring give a medical personnel an indication about the patient's condition की जो वाइटल साइन समझो कि नॉर्मल है तो उससे आप इंडिकेट करेंगे, इवेल्युएट करोगे कि पेशेंट की जो ट्रीटमेंट है वो अच्छे से चल रही है और पेशेंट जो है वो अच्छे से स्टेबल है। तो वो इनेबल करता है एंड इवेल्युएट करता है ट्रीटमेंट ऑप्शंस कि आगे आप किस तरह से उसको ट्रीटमेंट करोगे, कैसे मेडिकेशंस आगे दोगे, तो वो जो है वो ये वाइटल साइंस के अकॉर्डिंग टू जो है वो पॉसिबल होता है। तो the measurement usually consist the pulse oximetry, ECG, non invasive blood pressure and temperature, heart rate, respiration rate, oxygen level जो है वो मॉनिटर किया जाता है। तो अब बात करें कि समझो कि किसी को कार्डियक अरेस्ट होता है तो वो जो इमरजेंसी है तो उसमें कौन से EMERGENCY DRUGS यूज़ किए जाते हैं। तो उसके अंदर कि जब किसी को हार्ट अटैक होता है, कार्डियक अरेस्ट की जो हम बात करते हैं कि आर्टरीज ब्लॉक या फिर कोई भी कंजेस्टिव हार्ट फेलियर के कारण समझो कि आपको हार्ट अटैक की कंडीशन हुई या मसल्स डैमेज थे, तो उसके अंदर adrenaline is given every three minutes intravenously until the return of spontaneous circulation. तो ये खास इंपॉर्टेंट पहला पॉइंट है कि जो मैं आपके लिए हाईलाइट करूंगा खास, कि एवरी थ्री मिनट और कौन सा, तो that is a adrenaline.
तो एड्रीनालिन के जिसको हम एपिनेफ्रिन भी कहते हैं, एंड उसका जो एडल्ट डोज रहता है वो रहता है 1 milligram with saline flush around 10 to 20 M L, and paediatrics के अंदर 0.01 एम जी पर किलोग्राम, कि जिसको आप लिख सकते हैं 10 माइक्रोग्राम लिख सकते हैं पर K G with a saline flush up to 5 M L. फिर बात आती है regular monitoring of vital signs के। ये जो आप एड्रीनालिन तो दे रहे हैं पेशेंट को, बट साथों साथ ज़रूरी है उसके वाइटल साइंस को अच्छे से रेगुलर मॉनिटर करना। फिर बात आती है वेंट्रिकुलर फाइब्रिलेशंस के, तो उसके अंदर लिग्नोकेन जो होता है वो 1 मिलीग्राम पर केजी, पल्सलेस वेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया के अंदर lignocaine same 1 M G पर केजी के तौर पे कि पेशेंट का जो वेट है उसके अकॉर्डिंग, देखिए समझिए कि 50 किलोग्राम वेट है तो 50 एम जी दो, 60 किलोग्राम जिसका वेट है तो 60 एम जी आप दे सकते हैं। फिर असिस्टोल और सीवियर ब्रेडिकार्डिया के अंदर एट्रोपिन की जो 1.2 से लेकर 3 एम जी एंड जो चाइल्ड के अंदर 20 माइक्रोग्राम पर किलोग्राम के जो डोजिंग रहेंगे कार्डियक अरेस्ट के अंदर, कि जैसे आप ये एट्रोपिन सल्फेट का ये जो इंजेक्शन दे रहे हैं तो वो इमरजेंसी के अंदर ख़ास जो हमने लिस्टेड भी किया था और इस तरह से उसको कार्डियक अरेस्ट के अंदर जो है वो अप्लाई किया जाता है। फिर बात करें हम एनाफाइलैक्सिस के अंदर, तो जो एनाफाइलैक्सिस शॉक होते हैं अचानक से कि जो सीवियर एलर्जिक रिएक्शंस हो जाते हैं और ये लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन बन जाती है कई बार कि severe allergic reactions to venom, कि कोई पॉइजन वगैरह है, फूड और मेडिकेशन, कि कोई फूड के कारण, कोई मेडिकेशन के कारण या फिर कोई पॉइजन के कारण अचानक से आपको ये एनाफाइलैक्सिस शॉक हुआ है। और most cases are cause by bee sting और eating food that are known to cause allergic such as peanuts और ट्री नट्स। कि कई बार ऐसी कंडीशन ऐसे के कारण होती है कि जो बी होती है, मतलब कि मधुमक्खियों के बाइट के कारण, फिर ऐसे कोई फूड की जिसकी आपको एलर्जी है, किस लाइक कि पीनट्स की आपको कोई एलर्जी है, ट्री नट्स वगैरह की एलर्जी है, कि मतलब कि पर्सन टू पर्सन कई बार हम जानते हैं कि एलर्जीज जो है वो अलग अलग होती है, तो किसी भी टाइप की एलर्जी के कारण कोई मेडिकेशंस के लिए एलर्जी है आपको और वो आपने गलती से ले लिया है, तो उस वक्त जो एनाफाइलैक्सिस शॉक होता है तो उसको ट्रीट करने के लिए भी प्रॉपर मेडिकेशंस यूज़ किए जाते हैं। तो anaphylaxis cause a series of symptom. जब एनाफाइलैक्सिस शॉक होता है इस टाइप के सीवियर एलर्जिक रिएक्शंस के, तो उसके आप देखोगे तो अचानक से रैशेस डेवलप हो जाते हैं बॉडी के अंदर, काफ़ी सारे रैशेस आपकी बॉडी पर डेवलप हो जाते हैं। फिर लो पल्स, पल्स रेट अचानक से काफ़ी लो हो जाते हैं एंड पेशेंट जो है वो शॉक या फिर ट्रॉमा के अंदर चले जाता है, which is known as a anaphylactic shock.
कि जिसको हम एनाफाइलेटिक शॉक जो कहते हैं कि ऐसी कंडीशन प्रोड्यूस होती है कि जो बाजू में आप देख रहे हैं कि जो कोई बी बाइट के कारण अचानक से आपको ऐसे कंडीशन हो कि आपकी जो वाइटल साइंस है वो कम्प्लीटली डिस्टर्ब हो जाते हैं, एलर्जिक रिएक्शंस डेवलप होना चालू हो जाते हैं बॉडी पर। तो ये कंडीशन काफ़ी लाइफ थ्रेटनिंग होती है। उसको ट्रीट करने के लिए सबसे फर्स्ट ऑप्शन है सेम एड्रीनालिन कि जो एपिनेफ्रिन इंजेक्शन जो हम कहते हैं, एंड एवरी फाइव मिनट इंट्रामस्कुलरली, यहाँ पे जो I am root से दिया जाता है intramuscularly and until the clinical features have improve. और ये जो है एंटेरोलेटरल थाई जो है वहाँ पे दिया जाता है खासकर हर पाँच मिनट पे। Up to ten doses may be given, दस जितने डोज जो है वो उसको दिए जाते हैं पर फाइव मिनट, मतलब कि पचास मिनट तक कंटिन्यूसली उसको दर पाँच मिनट के टाइम इंटरवल पे जो है आप उसको डोज देते हैं। एडल्ट डोज रहेगा zero point five milligram, paediatric dose देखें तो zero point zero one milligram पर केजी रहेगा, कि जिसको आप माइक्रोग्राम में लिखो तो टेन माइक्रोग्राम पर केजी। क्लाइब किसी चिल्ड्रन का वेट है सिर्फ ट्वेंटी किलोग्राम का वेट है तो उसको आप जो है वो दे सकते हैं twenty into ten is equal to two hundred microgram, कि एक किलोग्राम जितना वेट है तो टेन माइक्रोग्राम, ट्वेंटी है तो कितना। तो इस तरह से ये जो डोजिंग दिए जाते हैं प्रॉपर बॉडी वेट के अकॉर्डिंग टू। फिर बात करें ऑक्सीजन की, कि साथों साथ ऑक्सीजन भी उसको देना जरूरी, तो ऑक्सीजन दे सकते हैं। एट लीटर पर मिनट के तौर पे ऑक्सीजन उसकी बॉडी को मिलना चाहिए। नॉर्मल जो सलाइन होता है ट्वेंटी एम एल पर के जी के तौर पे कि twenty milligram sorry twenty millilitre per K G is given for hypotension, कि समझिए कि हाइपोटेंशन है, पल्स काफ़ी कम हो गए हैं, हार्ट रेट भी कम है और ब्लड प्रेशर भी काफ़ी डाउन है पेशेंट का, तो उस वक्त नॉर्मल सलाइन स्टार्ट करवा सकते हैं आप उसका। एंड हाइड्रोकॉर्टिसोन कि जो एक टाइप का जो हम स्टेरॉइडल मेडिकेशंस कहते हैं, तो टू फिफ्टी एम जी और four milligram per K G single dose intravenously, ये इसका सिंगल डोज की ज़रूरत है, इसके मल्टीपल डोज की ज़रूरत नहीं है कि ये सिर्फ एक ही उसका single dose as per the proper direction. तो ये बात आती है एनाफाइलैक्सिस की। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर की जो रहेगा part two about this emergency drugs, उसमें जो हमने दूसरे जो लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशंस देखी उसके किस तरह से उसको मैनेज किया जाता है वो सीखेंगे और जानेंगे कि वो सब मेडिकल कंडीशंस के अंदर कौन से EMERGENCY DRUGS वगैरह को प्रिस्क्राइब किए जाते हैं इन पार्ट टू के अंदर।
तो वो सीखेंगे पार्ट टू के अंदर। तो thank you for watching, join us और व्हाट्सएप ग्रुप, ये वाला व्हाट्सएप हेल्पलाइन नंबर है कि जो ज्वाइन कर सकते हैं। PHARMAROCKS की मोबाइल ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, एक्सेस कर सकते हैं STUDY MATERIAL को, test series, video lecture PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। So good luck and all the best.